아서 to keep its वीडियो कु Torprend이랑 我們 वीडियो देखे आने वहाले चलिए दोस्तो पहली देखिए है तो वांचा क сторफ से आ रही है मदरास हाई कोड नprofits करने सबयाए की पहली मैसेज कररा है और यह मैसेज कहा से होते ही आ रहा है कैसे आ रहा है उसकी सारी डिटेल होनी चाहिए तो इस तरह की कुछ moderation वाला चलेगा दोस्तों के live image दीखेगा Google में के हम किस तरह जा रहे है वो show करेगा आप देख सकते हैं पिक्चर में इस तरह की कुछ आ रही है तो आपको क्या लगता है दोस्तों चलिए दोस्तों बात करते हैं अब अमरीका और चैना की तो ये लोगों का जो trade war चल रहा है उ शोमी और इस तरह का जिस्ता भी फोन है रियल में उस तरह का कुछ होगा आपको क्या लगता है जरूर बताया बात करते हैं दोस्तों होनर की तो होनर का टीवी आने से पहले दोस्तों एक लाग पीज प्री बुकिंग के लिए चल गया है दोस्तों बुक हो गया रेइस्टर हो गिया है आपको क्या लगता है वहीं दोस्तों वन प्लस से भी कैसे चूप रहेगा वह अपना 49 इंच 39 इंच और 75 इंच का टीवी को एनॉंस कर दिया दोस्तों बहुत ही जल्दी यह मार्केट में आने वाला है लेकिन इसकी प्राइस क्या होगी वही फ्लैक्शिप होगी या क्या होगी चलिए बात करते हैं दोस्तों आप Realme की तो Realme का Quad Camera वाला जो फोन है दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि आज उन्होंने एनॉन्स किया अपना 64 Megapixel वाला कैमरे के बारे में कुछ बताया है दोस्तों वो 64 Megapixel है वो Samsung का कल मैने जो बताया था ISO Sail करके W1G इस तर पिक्सिब होगा ऐसा बता जा रहा है कि रियल्मी प्रो करते नाम से आएगा जिसमानाइब डागनेट 55 प्रोसेशर होगा और रियल्मी 5 और रियल्मी 5 प्रो जो होगा दोस्तो एक में 48 और एक में 16 Mbps पीक्सल का कैमरा इस तरह का होने वाला है दोस्तों कुछ लाइव इमेजेस आई यह दोस्तों मादक्षट जो उनके इंडिया के श्रीयों अपने ट्विटर एकॉन में डाला है और उसमें यह भी पता चल रहा है कि तीन अलग लग कलर में होगा ब्लैक कलर ग्रेडियन वाइट कलर में होगा रिक ब्लू कलर में होने व करते हैं सेल्ष्ट संसंघसान और मार्केटो मायक्रोसाफ्ट यह दोनों पाटनर्श में पाने यह दिन में केना दोस्तों अने वाले दिन में सेंगसान ग Baptist ल जोय दोस्तों दोस्तों अब कछतर्नान को देखसें हुआ क्शा के ब्लाट की बैटरी है , एसंट सा आता रो ध कैमरा वगारा काफी अच्छा फंच वोल डिस्प्ले के साथ आता है 45 वार्ट का फास्ट चार्जिंग वगारा सारा कुछ आप लोगों को तो मैंने बता दिया दोस्तों ऐसा बता जा रहा है कि 23 जूलाई से पहले 22 जूलाई तक आप इसे प्री बूंच कर सकते हैं इंडिया में दोस्तों और इसकी जो प्राइज दोस्तों ऐसा बता जा रहा है कि नोट 10 का जो 9999 अप्लस वाला जो वेरियंट है दोस्तों उसका जो है 79,999 तो इस तरह को कुछ आया है दोस्तों आपको क्या लगता है होगा चलिए देखते हैं वहीं दोस्तों सैंसन ने अपना एबुक एस भी लॉंच कर दिया है जो स्नाइब डगानी 55 प्रोसेसर वाला है दोस्तों देखने में तो यह लैट्टाप काफी खुश्तूरत लगता है दोस्तों बहुत सारी चीज़ है यूसबी टाइप सी और य परले न्यूस जो आ रही है सैंसन की तरफ से आ रही है ऐसा बताए जारहा है कि सैंसन का टैब एट एट पॉइंड वन दोस्तों लॉंच हो गया है पाच हजार एक सौ मिलियंपेर की बैटरी है दोस्तों इसमें स्नैप डागन 429 का प्रोसेसर है बात करते हैं इसके रेर कैम क्यारव 2MP का ने रहे हैं और दोस्तों जो है यही है इसकी जो प्राइज है अगरें रहा है तो इस तरह की कुछ है आपको क्या लगता है आपको लेना चाहिए चालिए दोस्तों बात करते हैं आग लेने उसकी तो Motorola के तरफ से आ रही है Motorola One Zoom यह जो फोन है चार रेयर कामरा वाला कुछ दिन पहले हववा उड़ा था दोस्तो इस तरह का कुछ लेकिन वो आ गया है इसमें 5X Zoom के साथ Hybrid Zoom के साथ यह फोन आएगा दोस्तो Snapdragon 675 23 मा प्रोसेसर आने वाला है 48 मेगा पिक्सल का कैमरा आने वाला है दोस्तो और भी बहुत सारा चीज है 4000 मिलियंपेर की बैटरी 27 वार्ट का पास चार्जिंग 6GB राइम 64GB और 128GB इंटरनल मेमोरी के साथ आएगा दोस्तो इसकी जो प्राइस होने वाली है वो भी काफी अग पुस्तूरत लगता है वो पंच हो डिस्पले ट्रिपल ट्रेयर कैमरा के साथ आ गया दोस्तों 13 सितंबर से यह लॉंच होगा और इसमें एक्जोनों इन 609 का प्रोसेसर है दोस्तों 3500 मिलियंपेर की बैटरी यह 13 मेगा फिसकल का ट्रेयर और प्रेंट कैमरा दोस्तों प्र यह देखने में काफी खुब्सूरत लगता है पैताली सो मिलियंपेर की बैटरी चावाली सवाट का फास शार्जिंग कैमरा के बारे में नहीं बता है दोस्तों लेकिन ऐसा बता है जा रहा है कि इसमें ट्रिपल रियर कैमरा होगा जिसमें 48 मेगा पिक्सल पूर और पिक्स और G90T यो दो प्रोसेसर लेकिन आज एक बात पाता चलिए दोस्तों कि इसमें दो फोन लॉंच होने वाला है जो है रेडमी 7 का सक्सेसर Redmi 7 Pro 7 का सक्सेसर Note 8 Pro इसमें लॉनर ऩारे दॉस्तों दॉस्तों 30 Megapixel वाला जो form sensor होगा वो किसम होगा वो तो आने के बाद ही पता चलेगा चलिए दोस्तों बात करते हैं अगली नियूस की तो रेडिमी नोट सेवन प्रो वाइट अलर्क वेरियंट और सेवन इस यह दोनों पर लिए प्री बुकिंग के लिए आप रिजिस्टर कर सकते हैं इस तरह की कुछ नियूस आ रही है चलिए दोस्तों बात करते हैं शौमी के टीवी के तो उसमें बहुत ही जल्दी जियो टीवी आने वाला इस तरह की कुछ खबर आ रही है आपको क्या लगता है चलिए दोस्तों बात करते हैं शौमी के लाश नियूस की तो ऐसा बात आया प्रिंटर आया है जिसका नाम है यूदो मेमो बट 4G G4 इस तरह की कुछ प्रिंटर आये दोस्तों यह बहुत ही छोटा है एकदम स्मॉल सा लगता है दोस्तों पॉकिट में फिट हो जाएगा इस तरह की कुछ आ रही है दोस्तों 900 मिलियमपेर की इसमें बैटरी और इसकी जो प्राइज होने वाली है वो 2975 रुप है इसकी प्राइज होने वाली है दोस्तों जब ही आएगा तो इसकी सारी डेटेल देंगे कल आप लोगों को पता है दोस्तों Vivo S1 लांच हो गया है दोस्तों और ऑफ-लाइन इस्टोर में चल गया है इसकी जो प्राइज है दोस्तों इस तरह से है कि 4GB RAM 128GB internal memorial है जो वेरियंट है उसका 17,990 रूपए 6GB RAM 64GB internal memorial है जो प्राइज है दोस्तों 18,990 और 6GB RAM 128GB जो वेरियंट है दोस्तों उसका जो प्राइज है 19,990 तो इस तरह कि यार इसकी स्पेसिफिकेशन तो मैंने बता दिया है दोस्तों आपको क्या लगता आप खरीदेंगे तो कमेंट में बताइए चल्यश्तों आपने डीवल डीपले यला फ्रेड़ पारे में सुना होगा नहीं सुना है तो मैं बदा रहा हूं दूस्तों नूबिया जट ट्वेंटी यह जो फोन है ड्वल डिस्पले यला पार चार्जिंग यूएजब टाइप सी एस पेन के साथ होगा दोस्तों देखने में तो काफी खुबसूरत लगता है लेकिन इसकी प्राइस जो होगी बहुत एगरेसिव होगी 35,000 के करीब होगी और इसमें यह भी बता जा रहे कि 48 मेगा पिक्सल का इसमें सेंसर होने वाला प्राइफिकेशन तो ज्यादा कुछ नहीं बताया गया है लेकिन इसमें ऐसा बताया जा रहा है कि 8 मेगा पिक्सल का रेयर कैमरा और 5 मेगा पिक्सल का फ्रेंट कैमरा होने वाला है जोग होगा यही होगा तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आप डिल्स की तो अवेजन का फ्रीडम से चल रहा है जिसमें बहुत सारी अच्छी चीज़े मिल रही है मुबाइल वागारा में बहुत सारी चूट है वहीं गूगल पिक्सल फोर्ट दोस्तों पाच हजार से सस्त होगे आप जाके खरी सकते हैं यह एक प्लान आया दोस्तों अगर आपका डेटा खतम हो गया तो 99 का रिचार्ज करके आप पाज फाइब जी डेटा ले सकते हैं दोस्तों वहीं फ्लिपकार्ट में जो टीवी है वो 6999 रुपय में मिल रहा है तो इस तरह कुछ ख़बर आ र औरे मिलें